आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक पूड़ी की recipe. ये पूड़ी न तो आटे की है और ना ही मैदे की है और खाने में तो बहुत ही गजब की लगती है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में दो कटोरी पानी ऐड कर देंगे। एक चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे अजवाइन और एक छोटा चम्मच डाल देंगे तेल, आधा चम्मच डाल देंगे नमक और थोड़ी सी डालेंगे धनिया पत्ती और एक चम्मच हम यहाँ पर डाल देंगे कसूरी मेथी। इन सबको अच्छे से मिलाकर थोड़ी देर ऐसे ही उबलने देंगे। अब हमने जो दो कटोरी पानी ऐड किया था, इसलिए हम यहाँ पे डाल रहे हैं एक कटोरी चावल का आटा। आटे को हम अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे हमें इसका डो बना के तैयार करना है। आटे ने सारे पानी को सोख लिया है और ये सॉफ्ट हो चुका है। अब हम गैस को बंद करेंगे और इस आटे को हम एक थाली में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमें इस आटे को पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है, गुनगुना सा रखना है और इसे अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा तेल और डाल देंगे ताकि ये अपने हाथों पे चिपके नहीं। इसे हम अच्छी तरह से मसल कर इसे सॉफ्ट सा आटा लगा के तैयार कर लेंगे। तो जितना हम आटे को मसलेंगे उतना ही हमारा नाश्ता मज़ेदार बनेगा। आटा अच्छी तरह से लग चुका है। अब चलते हैं हम नाश्ता बनाने की ओर। तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा आटा लेना है और इसकी एक छोटी सी लोई बनानी है। लोई बन के तैयार है। अब इसकी हम एक पूड़ी बेल लेंगे। तो यहाँ पे हमें पूड़ी को मोटा नहीं, पतला ही बेलना है इस तरह से। अब किनारे जो फटी हुई है उसके लिए हम या तो एक कटोरी या फिर एक गिलास लेंगे और उनकी हेल्प से इस तरह से हमें कट करना है। आटा हटाकर उस आटे में हम मिला लेंगे। इसी तरह से हमें सारी पूड़ियाँ बना के तैयार करनी है। इधर हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। हाई फ्लेम पर ही हमें पूड़ी को फ्राई करना है, लो या मीडियम पर नहीं। लो या मीडियम रखेंगे तो ये पूड़ी है हमारी ऑयली हो जाएगी। इसे हम हाई फ्लेम पर ही उलटते पुलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। इसका हमें कलर चेंज नहीं करना है और ये जल्दी से बनके तैयार हो जाती हैं। तो ये हमारी क्रिस्पी सी मज़ेदार सी पूड़ी बनके तैयार है। इसी तरह से हम बाकी की पूड़ियाँ बनाकर भी फ्राई कर लेंगे। पूड़ियाँ तो आपने कई तरह की खाई होगी, इस तरह से आप एक बार ज़रूर से ट्राई करना, आपको और आपके फैमिली में सभी को बहुत ही पसंद आएगी। तो ये सारी पूड़ियाँ हमारे बनके रेडी हो चुकी है। इन्हें आप सुबह बना लें और शाम को भी आराम से खा सकते हैं और कहीं बाहर जाना हो तो इन्हें बना के ले जा सकते हैं। बहुत ही नरम होती है ये और ये आपके बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। इन पूड़ी को आप दही फ्राई या अचार के साथ खाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की recipe? अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें।